Hello everyone, welcome back to my channel PK Kala. Friends, आज के वीडियो में मैं सिखाने वाली हूँ number Names 201 से 250 तक हम आज number Names फ्रेंड्स करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं हम वीडियो में हम बच्चों को किस तरह से number Names सिखाएंगे। वीडियो को देखने के बाद फ्रेंड्स आपने लाइक ज़रूर करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब भी करना है जो मेरे वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अब। सबसे पहले फ्रेंड्स हम यहाँ इस तरह से काउंटिंग लिखेंगे 201 से लेके 210 तक, फिर 210 से सॉरी 211 से 220 तक काउंटिंग लिखवाएंगे पहले बच्चों को। और जब हम काउंटिंग बच्चों को लिखवाएंगे तो ऊपर एच टी ओ ज़रूर लिखवाना है, जिससे कि बच्चों को ध्यान में रहे कि कौन सा नंबर कौन से प्लेस पर आएगा। एच मतलब 100 प्लेस, टी मतलब टेंस प्लेस और ओ मतलब वंस प्लेस। जब 3 डिजिट के नंबर होते हैं तो हम उन्हें 100, टेंस और वंस प्लेस पर लिखकर ऐसे बच्चों को लिखवाते हैं। तो अब चलिए, अब हम बच्चों को पहले रीड आउट करना बता दें। 200 तक तो हमने number Names कर ही लिए हैं। तो 200 के बाद जब हम 200 में एक नंबर और ऐड करेंगे तो क्या नंबर बनेगा? 201। 200, 200 कैसे लिखेंगे? 20 लिखा और इसने, इसे हमने प्रोनाउंस कैसे किया? 200 और 1 लिखा है यहाँ पर, तो 201 जो हम बोलेंगे वैसा ही हम लिखेंगे। तो हमने सबसे पहले क्या लिखना है? 200। 100 की स्पेलिंग भी हमें आती है, H U N D R E D, 201, O N E 1। Next number देखते हैं 202। 200 अगेन सेम लिखना है हमें, 200 और बस यहाँ 2 लिखा है तो हमने टी डब्ल्यू ओ 2 लिखना है। Number Names में हमें बहुत अच्छे से काउंटिंग आ गई है। 1 टू 100 जब हमने सीखा था, फिर हमने 100 से लेके 200 तक सीखा था, तो बहुत अच्छे से हमने सारी स्पेलिंग हमें ऑलमोस्ट आती हैं, तो हमें कोई दिक्कत नहीं आएगी अब ये number Names लिखने में। बस हमें बोलना है, जो जैसा हम बोलेंगे वैसा हम लिखेंगे। नंबर देखते जाना है और लिखते जाना है। 203 सेम, 203 T H R double E. Next number is 204, फिर 205। इस तरह से आपने बच्चों को सेम लिखवाना है। 204, मैंने कॉमा लगा दिया कि सेम नंबर आएगा। ऐसे ही 205, मैं जल्दी जल्दी लिखवा रही हूँ। अगर मैं एक एक नंबर लिखवाऊंगी तो फ्रेंड्स वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, तो आप बच्चों को इसी तरह से लिखवाएं। पूरा लिखवाना है आपने तो 206 इस तरह से पूरा लिखवाना है। 207, 208, 209। अब नेक्स्ट नंबर क्या है? 210।
तो इसे हमने क्या पढ़ना है? टू हंड्रेड टेन तो इसे कैसे लिखेंगे हम? Two hundred H U N D R E D hundred और ten T E N ten. अब टू हंड्रेड टेन के बाद क्या आएगा? बच्चों को कन्फ्यूज़न रहे या पता ना चले तो टेन के बाद नेक्स्ट नंबर कौन सा आता है? इलेवन और टू हंड्रेड हमारा साथ में चल रहा है। तो टू हंड्रेड इलेवन टू लिखा हमने और eleven two hundred eleven eleven की spelling E L E V E N इसी तरह से two hundred twelve T W E L V E next number is two hundred thirteen फिर हमने लिखना है टू हंड्रेड और thirteen T H I R T W N इसी तरह से two hundred fourteen two hundred fifteen two hundred sixteen seventeen two hundred eighteen two hundred nineteen और last number is two hundred twenty two hundred twenty तो हमने टू हंड्रेड ट्वेंटी तक लिख लिया यहाँ। अब आगे चलेंगे टू हंड्रेड ट्वेंटी के बाद। नेक्स्ट नंबर में बच्चों को ज़्यादातर प्रॉब्लम रहती है कि टू हंड्रेड ट्वेंटी के बाद क्या आएगा। तो आपने बच्चों को बताना है टू हंड्रेड की लाइन चल रही है तो टू हंड्रेड तो आएगा ही आएगा, टू तो लिखेंगे ही लिखेंगे हम। ट्वेंटी के बाद which number comes after twenty twenty के बाद कौन सा नंबर आता है? ट्वेंटी वन तो टू हंड्रेड फ़र्स्ट नंबर आपने बच्चों को खुद से लिख के देना है। टू हंड्रेड ट्वेंटी वन जिससे कि बच्चों को थोड़ा सा हेल्प हो जाए। Next number is two hundred twenty two तो टू हंड्रेड ट्वेंटी टू फिर उसके बाद क्या है? टू हंड्रेड ट्वेंटी थ्री अब बच्चों को आपने बताना है टू हंड्रेड ट्वेंटी थ्री सेम वही आएगा टू हंड्रेड ट्वेंटी तक सेम आएगा और थ्री चेंज हो जाएगा। ऐसी two hundred twenty four two hundred twenty five two hundred twenty six two hundred twenty seven two hundred twenty eight two hundred twenty nine और टू हंड्रेड थर्टी तो यहाँ हम लिखेंगे two hundred thirty T H I R T Y thirty thirty के बाद कौन सा नंबर आएगा? थर्टी वन तो टू हंड्रेड की लाइन तो पहले से ही चल रही है। तो यहाँ हम लिखेंगे टू हंड्रेड थर्टी वन बस हमें थर्टी के साथ वन और ऐड करना है। फिर नेक्स्ट नंबर है टू हंड्रेड थर्टी टू तो क्या लिखेंगे हम? Two hundred Thirty T H I R T Y thirty two T W O two two hundred thirty three thirty three की तो स्पेलिंग आती है हमें। टू हंड्रेड के साथ बस हमें थर्टी थ्री ऐड ऑन करना है। Next number is two hundred thirty four two hundred thirty five two hundred सब में आएगा और थर्टी लिखा हुआ आएगा बस सिक्स सेवन एट जो भी आएगा नाइन तक हमने सेम लिखना है। उसके बाद टू हंड्रेड जब थर्टी नाइन पर यहाँ पर ख़त्म हो गया, अब थर्टी नाइन के बाद नेक्स्ट नंबर यहाँ गलती से बच्चा ये ना लिख ले टू हंड्रेड थर्टी फोर्टी इस तरह से नहीं आएगा दिस इज़ रॉन्ग बच्चा लिखेगा two hundred forty F O R T Y forty next number is forty के बाद कौन सी काउंटिंग आती है? फोर्टी वन कौन सा नंबर आएगा? फोर्टी वन तो यहाँ हमने क्या लिखा है? टू हंड्रेड फोर्टी वन तो यहाँ हम लिखेंगे two hundred forty one next number is two hundred forty two अब बच्चों को टू हंड्रेड फोर्टी वन आ गया लिखना टू हंड्रेड फोर्टी टू भी आ गया लिखना। अब नेक्स्ट नंबर आप बच्चे से खुद से लिखवाएँ, वो बताएगा टू हंड्रेड फोर्टी थ्री तो टू हंड्रेड सेम लिखेगा फोर्टी और three two hundred forty four two hundred forty five forty की स्पेलिंग भी बच्चों को आती है और फाइव की भी आती है। Two hundred forty six two hundred forty seven ये बहुत लंबा हो जाएगा मैं लिखूँगी तो वीडियो, इसलिए आपको बच्चों को स्टार्टिंग में इस तरह से लिख के बताना है, दो नंबर लिख दें, उसके बाद लास्ट नंबर आप लिखें। अब 249 जब बच्चा कंप्लीट कर लेगा तो 200 फाइव ज़ीरो फिफ्टी ये आपने बताना है बच्चे को। Two hundred fifty F I F T Y two hundred fifty अगली बार जब हम करेंगे वीडियो में तो 250 के बाद कौन सा नंबर आएगा? 251 वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर अप करेंगे फ्रेंड्स। तो आपने बच्चों को फ्रेंड्स स्टार्टिंग में दो नंबर्स नेम लिख के देने हैं और लास्ट वाला नंबर बताना है। उसके बाद बच्चा खुद से पूरा नंबर नेम लिखेगा पूरी लाइन का। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप चाहें तो बच्चों को नंबर नेम्स लिखवा सकते हैं, समझा सकते हैं। आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो मेरा हेल्पफुल लगा होगा, पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करा करें। तो मिलेंगे हम और अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ में friends. Till then bye bye and take care.